Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और बहुत ही शानदार डेली मार्केट वीडियो में। वन साइडेड कंटिन्यूस मार्केट में रैली चल रही थी, लेकिन आज जो फॉल आया है गजब का फॉल था। चीज़ें ऐसी दिख भी रही थी क्योंकि हमने इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स ब्रेक किए थे। तो मैंने लास्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस भी किया था कि मार्केट का ट्रेंड अभी नेगेटिव है, वही ट्रेंड देखने को मिला, लेकिन उस ट्रेंड में बहुत ही बड़ा फॉल आया। Nifty में मोर देन 500 पॉइंट्स का फॉल, bank nifty में मोर देन 1000 पॉइंट्स का फॉल, तो काफ़ी मेजर फॉल आया आज। एंड आज Nifty की एक्सपायरी भी थी, तो जिन लोगों ने ट्रेंड को फॉलो किया होगा ना, जैकपॉट प्रॉफिट आपने ज़रूर बनाया होगा। डिस्कस करेंगे आज के इंट्राडे मार्केट भी एंड कल के लिए क्या सेटअप है वो भी बात करेंगे। तो ध्यान से पूरी वीडियो ज़रूर देखिए, बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, फटाफट सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आप डेली ऐसे वीडियो मिस नहीं करना चाहते। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। देखिए Nifty में क्या हुआ, गैप डाउन ओपनिंग एक्सपेक्टेड थी, गैप डाउन ओपनिंग हुई, लेकिन मॉर्निंग में मूव किस साइड आ रहा है। मॉर्निंग में फर्स्ट टाइम हम डायरेक्टली फॉल नहीं करते, पहले मार्केट में रैली आती है। क्या आप ये रैली कैच कर सकते थे? कर सकते थे, क्योंकि मैंने बताया था हमारा एक सेटअप कि मॉर्निंग में आपको एक 50 पॉइंट्स की रेंज मार्क करनी है और जिस साइड वो रेंज ब्रेक होगी उसी डायरेक्शन में मूव आएगा। मॉर्निंग में अपसाइड रेंज ब्रेक हुई और एक अच्छी खासी 100 पॉइंट्स की रैली भी आई। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको यूज़ करना ही था ताकि आपका प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट ना हो और आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सको। उसी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ने आपको प्रॉफिट पे यहाँ पे एग्जिट कराया होगा। मॉर्निंग में सिर्फ ग्रीन कैंडल्स बनी और जब रिवर्सल आया तो आप ट्रेलिंग एसएल से एग्जिट हो जाते। उसके बाद स्टार्ट होती है असली कहानी। जो मूव था मॉर्निंग का वो आ गया, लेकिन उसके बाद जो फॉल आया है वन साइडेड फॉल है। 25 टू थर्टी पे जाके रुके हैं डे एंड में, लेकिन उससे पहले one sided more than 300 points का फॉल देखने को मिला है, ऑलमोस्ट 400 पॉइंट्स का फॉल आया है। और इसमें आप कहीं भी डाउन साइड के लिए जब लेवल लोअर साइड ब्रेक हुए ट्रेड में एंट्री करते, आपको पूरे दिन में बहुत मौके मिले प्रॉफिट बनाने के, क्योंकि वन साइडेड अच्छा खासा बड़ा फॉल आया है। तो होप आपने मार्केट के डायरेक्शन में ट्रेड बनाए होंगे और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को यूज़ किया होगा, क्योंकि ऐसे जैकपॉट प्रॉफिट बनाने के लिए आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपके सिस्टम में चाहिए। कैसा आपका दिन रहा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि Nifty में मैजिकल दिन था। Bank nifty की बात करें, वहाँ भी सिमिलर कहानी थी। मॉर्निंग में क्या हुआ, पहले बाउंस करते हैं और उसके बाद वही सेल ऑफ स्टार्ट होता है। गजब का सेल ऑफ, यहाँ भी हम 51,800 के आसपास जाके क्लोज होते हैं, तो मोर देन 1000 पॉइंट्स का फॉल यहाँ भी देखने को मिला है। और यहाँ भी मैंने आपको बताया था ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट हम यहाँ ऑलरेडी ब्रेक कर चुके हैं, तो और फर्दर फॉल आ सकता है मार्केट में, और वही फॉल हमें देखने को मिला।
बस यहाँ भी सेम चीज़ थी कि आपको ट्रेंड के साथ चलना था एंड ट्रेंड बहुत ही सिंपली आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं सुपर ट्रेंड से। होप आपने चार्ट्स पे मार्क किया होगा क्योंकि उसने पूरा दिन बताया कि मार्केट में फॉल आने वाला है। तो होप आपका दिन अच्छा रहा होगा, लेकिन आज की मार्केट हो चुकी है। कल क्या करना है, क्या हमें अब इस फॉल के बाद बाइंग स्टार्ट करनी चाहिए या फिर और बड़ा फॉल आएगा? देखो नेगेटिव ट्रेंड तो है, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है, लेकिन अब मार्केट में काफ़ी सारे स्टॉक्स जो ओवर वैल्यूड हो गए थे, जो अपने सपोर्ट लेवल से बहुत दूर चले गए थे, अब वो धीरे धीरे अपनी एंट्री के आसपास आ रहे हैं। एंड ऐसे कुछ स्टॉक्स मैं अब आपके साथ ग्रुप में शेयर करूंगा जो मैं अपने पोर्टफोलियो में इस फॉल में ऐड कर रहा हूं, जो अब मुझे अच्छे वैल्यूएशंस पे लग रहे हैं, जिनका एंट्री लेवल अब अच्छा बन रहा है, वो मैं आपके साथ अपने premium group में शेयर करूंगा। देखिए premium group कोई पेड ग्रुप नहीं है, वहाँ आप फी दे के ज्वाइन नहीं कर सकते, वो उनके लिए है जो हमारे डीमैट के मेंबर्स हैं। तो काफ़ी टाइम बाद मार्केट में ये मौका आया है कि मार्केट में अच्छा डिसेंट फॉल आ रहा है, स्टॉक्स भी काफ़ी करेक्ट हो रहे हैं एंड अब अच्छे वैल्यूएशंस पे हमें स्टॉक्स दिखाई दे रहे हैं, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एंड धीरे धीरे आप उन शेयर्स को एक्यूमुलेट लॉन्ग टर्म के लिए कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। मैं भी ऐड करूंगा और आपके साथ शेयर करूंगा, आप उन्हें धीरे धीरे अब ऐड कर सकते हैं। नेगेटिव मार्केट ज़रूर चल रही है, फर्दर फॉल भी आ सकता है, लेकिन ये चीज़ अच्छी है यार। जो लोग इतने टाइम से वेट कर रहे थे ना कि स्टॉक्स में कुछ तो फॉल आए, जो कंटिन्यूस वन साइडेड रैली चल रही थी वो फाइनली थोड़ा रुकती हुई दिख रही है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। लेकिन वो बात हुई पोजिशनल की और पोर्टफोलियो बनाने की, लेकिन इंट्राडे क्या करना है वो भी जानना ज़रूरी है। तो कल का सेटअप देख लेते हैं कि कल के लिए क्या सेटअप है। Nifty bank nifty दोनों की बात कर लेते हैं। पहले बात करते हैं bank nifty की। देखो लेवल्स क्या है, 51,800 पहला लेवल है अपसाइड, उसके बाद 52,100, उसके बाद 52,250, उसके बाद 52,400, ठीक है। डाउन साइड 51,300, उसके बाद 50,950 लेवल। अब सेटअप क्लियर है, 51,800 के आसपास क्लोजिंग आई है, यही लेवल ट्रेंड डिसाइड करेगा। अगर कल हम इस लेवल के अबव हैं तो हम बुलिश हैं, और अगर इस लेवल के बिलो हैं तो हम बेयरिश हैं और हमें मार्केट में फॉल एक्सपेक्टेड है। टारगेट पहला ही बहुत बड़ा है, डायरेक्टली 500 पॉइंट्स का 51,300। लेकिन अगर गैप डाउन ओपनिंग हो जाए फिर वेट करो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल के ब्रेक होने का, और फिर ये आपका ये एंट्री पॉइंट होगा और ये आपका नेक्स्ट लेवल टारगेट होगा, ठीक है। तो ओपनिंग इंपॉर्टेंट है, 51,800 के आसपास ओपनिंग हुई तो इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करना है। लेकिन अगर ओपनिंग गैप डाउन हो गई फिर से बड़ी, तो नेक्स्ट लेवल के ब्रेक होने का वेट करो, फिर एंट्री करनी है, ठीक है। और अपसाइड तो क्लियर है, 51,800 के अबव कहीं भी है तो आप बुलिश एंट्री कर सकते हैं, मार्केट में बाउंस बैक और रैली एक्सपेक्टेड है, ठीक है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है कल के लिए 51,800। bank nifty में यही मार्केट का ट्रेंड डिसाइड करेगा। गैप डाउन ओपनिंग होती है तो 51,300 का वेट करेंगे हम और फिर ट्रेड में एंट्री करेंगे। सिंपल क्लियर, bank nifty का यही सेटअप है, यही आपको ध्यान रखना है।
अब बात कर लेते हैं Nifty की। यहाँ क्या करे, लेवल्स पहली चीज़ हमारे पास लिमिटेड है, फिर भी देखो क्या लेवल्स हैं हमारे पास। डाउन साइड सपोर्ट 25,230 है, इसने काम भी किया है, डे एंड में मार्केट को फर्दर फॉल नहीं करने दिया। उसके बाद 25,130 एंड 25,070 लेवल, ये डाउन साइड लेवल्स हैं। अपसाइड 25,300, उसके बाद डायरेक्टली जोन है 25,400 से 430। ये कल मैंने आपको बताया भी था, फॉल आएंगे तो बड़े आएंगे क्योंकि डायरेक्टली जो लेवल्स है ना हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स पे है। 25,600 के बाद डायरेक्टली 25,500 था, उसके बाद डायरेक्टली ये जोन था, उसके बाद डायरेक्टली 25,300 था, उसके बाद 25,230 था। अगर मूव आएगा तो बड़ा आएगा, ये एक्सपेक्टेड था, वही हुआ। अब कल के लिए मैंने आपको लेवल्स बताया, ट्रेड कैसे बनेगा। जो डे लो है वो ब्रेक हुआ तो फर्दर फॉल आएगा, यानी 25,230 के बिलो मार्केट नेगेटिव होगी, मार्केट में फॉल आएगा। पहला ही टारगेट 100 पॉइंट्स का है, उसके बाद नेक्स्ट टारगेट फर्दर 60 पॉइंट्स का फॉल एक्सपेक्टेड है। पहला टारगेट 25,130, उसके बाद 25,070 नेक्स्ट लेवल और टारगेट होने वाला है। लेकिन मार्केट बेरिश कब होगी? 25,230 के बिलो मार्केट नेगेटिव और बेरिश होगी, तब आपको फॉल के लिए ट्रेड बनाना है। देखो सेटअप पे ट्रस्ट करना है और एंट्री करनी है, चाहे कितना ही बड़ा फॉल आ गया और फॉल मार्केट कर सकती है, रैंडम रिवर्सल ट्राई नहीं करना है। अपसाइड की बात करूं 25,300 में लिए रेजिस्टेंस लेवल है, रेजिस्टेंस ब्रेक होगी तो मार्केट में रैली आएगी, मार्केट बुलिश होगा और पहला ही टारगेट 25,400 से 430 लेवल होने वाला है। सिंपल क्लियर सेटअप है। 25,230 के बिलो मार्केट नेगेटिव, 25,300 के अबव मार्केट पॉजिटिव और बुलिश है Nifty में। सिंपल ये सेटअप ध्यान रखना है और कल आपको फॉलो करना है। इतना ही है एंड इसे कॉम्प्लेक्स नहीं बनाना है। होप सेटअप क्लियर है। अब पहली चीज ये शेयर करना है आपका दिन कैसा रहा। सेकेंडली वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर देना, एंड चैनल पे नए हैं या आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।